हेलो गाइस, आपका मेरे चैनल स्मार्ट स्टडी में स्वागत है। आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 36 करेंगे, जो कि class8 की है और विषय है सामाजिक विज्ञान। ये वर्कशीट 15 दिसंबर 2021 की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट, राष्ट्रीय आंदोलन का संगठन 1870 के दशक से 1947 तक। तो आइए देखते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन की ओर। असहयोग आंदोलन खत्म होने के बाद गांधी जी ने अनुयायी ग्रामीण इलाकों में रचनात्मक कार्य शुरू करने पर जोर दे रहे थे। तो बेटा हमने पिछली बार देखा था पिछली वर्कशीट में कि गांधी जी ने असहयोग आंदोलन शुरू किया था और बहुत सारे लोगों ने, हर एक क्षेत्र के लोगों ने इसमें अपना योगदान देना शुरू कर दिया और इसमें पार्टिसिपेशन शुरू कर दिया। लेकिन चोरा चोरी में, गुजरात में चोरा चोरी में कुछ लोगों ने हिंसा की थी और एक पुलिस थाने में आग लगा दी थी, जिससे कि क्या हुआ, कुछ 22 कर्मचारी मारे गए थे। इससे क्या हुआ, गांधी जी नाराज हुए और उन्होंने असहयोग जो असहयोग आंदोलन था उसे वापस ले लिया। अब उसके बाद हुआ सविनय अवज्ञा आंदोलन। तो देखो क्या कहा जा रहा है कि जब असहयोग आंदोलन खत्म हो गया तो उसके बाद गांधी जी के अनुयायी अनुयायी जो भी गांधी जी को मान रहे थे, उन्होंने ग्रामीण इलाकों में रचनात्मक कार्य शुरू कर दिए। चिरं-, चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू जैसे अन्य नेताओं की दलील थी कि पार्टी को परिषद चुनाव में हिस्सा लेने, लेना चाहिए। कि अब उन्होंने कहा, जो भी उसके सहयोगी थे जैसे कि चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने कहा कि जैसे अन्य नेताओं की दलील थी कि पार्टी जो उन्होंने पार्टी बनाई थी उसको, उसका परिषद चुनाव में हिस्सा लेना चाहिए और परिषदों के माध्यम से सरकारी नीतियों को प्रभावित करना चाहिए। मतलब परिषद भाग ले और वो क्या करे, आगे जो सरकारी नीतियाँ हैं उनमें पार्टिसिपेशन करें। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना इस दशक के मध्य की दो महत्वपूर्ण घटनाएं थी। तो अब देखो, जब ऐसे मतलब परिषद की बात होने लगी कि भाई किसी न किसी परिषद को चुना जाए, तब भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक, ये आप याद रखेंगे, राष्ट्रीय सॉरी भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना हुई थी इसी दशक में, ठीक है। इसी दौरान क्रांतिकारी राष्ट्रवादी भगत सिंह भी सक्रिय हुए और इसी समय क्या हुआ, जब ये पार्टी बन रही थी तो राष्ट्रीयवादी जो भगत सिंह थे वो भी सक्रिय हुए। इस दशक के आखिर में कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित कर लिया। पहले हमने देखा था कि जो कांग्रेस थी वो क्या चाह रही थी, भाई तुम करते रहो, बस हमें सहयोग करते रहो। लेकिन जब ये दशक हुआ, यहाँ पे जो जो घटनाएं हुई, इसके बाद जो कांग्रेस थी उन्होंने भी पूर्ण स्वराज की मांग कर दी। जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में उन्नीस सौ उनतीस में पारित किए गए इस प्रस्ताव पर आधार पर 26 जनवरी 1930 को पूरे देश में स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा। तो अब उन्होंने क्या कहा, जो जवाहरलाल नेहरू की अध्यक्षता में उन्नीस सौ उनतीस में एक दशक पारित किया गया, एक प्रस्ताव पारित किया जाता है ना, वैसे एक प्रस्ताव पारित किया गया जिसमें ये कहा गया कि 26 जनवरी 1930 को पूरे देश में स्वतंत्रता दिवस मनाया जाएगा।
पूर्ण स्वराज अपने आप आने वाला नहीं था, इसके लिए लोगों की लड़ाई में उतरना था। अब ऐसा नहीं था कि हम पूर्ण स्वराज पूर्ण स्वराज करते रहे, लोगों को क्या हुआ, आम जनता को भी इसमें उतरना पड़ा। 1930 में गांधी जी ने ऐलान किया कि वह नमक कानून तोड़ने के लिए यात्रा निकालेंगे। उस समय नमक के उत्पादन और बिक्री पर सरकार का एकाधिकार होता था। तो देखो अब क्या हुआ, 1930 में गांधी जी ने एक ऐलान किया, जो नमक था ना उसके ऊपर क्या होता, उसके उत्पादन के ऊपर और उसकी बिक्री के ऊपर, मतलब उसको खरीद पे चाहे उसकी बिक्री पर, दोनों ही तरफ से सरकार का एकाधिकार था, उस पर बहुत ज़्यादा टैक्स लगता था। तो इस कानून को तोड़ने के लिए गांधी जी ने 1930 में ऐलान किया। महात्मा गांधी और अन्य राष्ट्रवादियों का कहना था कि नमक पर टैक्स वसूलना पाप है। जो अन्य राष्ट्रवादी थे और जो गांधी जी थे उनका ये मानना था कि जो नमक पर टैक्स वसूलना क्या है, एक पाप है, क्योंकि यह हमारे भोजन का ही एक बुनियादी हिस्सा, मतलब नमक के बिना तो हमारा भोजन अधूरा है ना। नमक सत्याग्रह के स्वतंत्रता की व्यापक चाह को लोगों की एक खास शिकायत सभी से जोड़ दिया। अभी अभी देखो ये उन्होंने तो सिर्फ इसलिए कभी इस पर जितना टैक्स लगा रहे हो, इतना कर लगा रहे हो, ये वाजिब नहीं है, लेकिन आम जनता इससे जुड़ती रही क्यों? क्योंकि एक उनकी मूलभूत आवश्यकता थी। इस तरह अमीरों और गमीर गरीबों के बीच भेदभाव पैदा नहीं होने दिया। अब देखो नमक तो सबकी ज़रूरत थी ना, ना अमीर ना गरीब, ऐसा नहीं था कि सिर्फ गरीबों को नहीं चाहिए अमीरों को चाहिए, सबकी ज़रूरत थी। इसीलिए इस आंदोलन में क्या हुआ, सबके सब सबने इसका पूरी तरह सहयोग किया। उसके बाद देखते हैं दांडी मार्च। दांडी मार्च गांधी जी और उनके अनुयायियों ने साबरमती से 240 किलोमीटर दूर दांडी पर पैदल चलकर गए। अब देखो क्या कह रहे हैं, जो गांधी जी थे साबरमती से साबरमती से 240 किलोमीटर पैदल चलकर दूर दांडी तट पर पैदल गए। उन्होंने वहां तट पर बिखरा हुआ नमक इकट्ठा करते हुए नमक कानून का सार्वजनिक रूप से उल्लंघन किया। देखो यहाँ पे आपको फोटो में दिखाया भी जा रहा है बेटा। तो अब उन्होंने क्या किया गांधी जी ने, क्योंकि वो नमक आंदोलन तो कर ही रहे थे कि भाई हमें नमक नमक पर इतना टैक्स नहीं देना, तो इसके लिए उन्होंने क्या किया, साबरमती से 240 किलोमीटर दूर है दांडी तट है, वहाँ तक उन्होंने पैदल गए और वहाँ पर जो नमक बिखरा हुआ था है ना, उसको उन्होंने इकट्ठा किया। अब नमक वहाँ पर कैसा है, क्योंकि समुद्र था ना, समुद्र से क्या था, समुद्र के पानी में नमक होता है ना, तो वहाँ पर जो नमक बिखरा हुआ था उन्होंने उसको इकट्ठा किया। उन्होंने पानी उबाल कर भी नमक बनाया। इस आंदोलन में किसानों, आदिवासी महिलाओं ने बड़ी संख्या में हिस्सा लिया। नमक के मुद्दे पर एक व्यावसायिक संघ ने पत्र प्रकाशित किया। सरकार ने शांतिपूर्ण सत्याग्रह आंदोलन को बर्बरतापूर्वक कुचलने का प्रयास किया। अब सरकार को लग रहा था धीरे धीरे जो आंदोलन है वो बढ़ते जा रहे हैं, तो उन्होंने क्या किया, इस आंदोलन को एकदम बंद करवाना चाहा, बर्बरतापूर्वक मतलब बड़ा दुष्ट तरीके से उन्होंने कुचलने की कोशिश की। हजारों क्रांतिकारियों को जेल में डाल दिया। अब इसके लिए उन्होंने, उनको लगा ये तो भाई हमारी बात नहीं मान रहे, इसलिए उन्होंने, अंग्रेजों ने क्या किया, इसको बहुत सारे क्रांतिकारियों को जेल में डाल दिया। भारतीय जनता के साझा संघर्षों के चलते आखिरकार 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में प्रांतीय स्वायत्तता का प्रावधान किया गया। अब देखो इस तरह से जब आंदोलन हुआ तो भारतीय जनता के साझा संघर्ष से, मतलब भारतीय जनता भी इसमें पूरा संघर्ष कर रही थी, तो आखिरकार क्या हुआ, 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने एक एक्ट पारित किया। सरकार ने ऐलान किया कि 1937 के प्रांतीय विधायकों के लिए चुनाव कराए जाएंगे। अब उन्होंने क्या किया, देखो एक तो ये जो प्रयास जो चल रहा था कानून, नमक कानून को ख़त्म करने का प्रयास चल रहा था। और दूसरी तरफ क्या हुआ, उनके जो हर प्रांत में उन्होंने क्या कर दिया कि आपके एक विधायक चुनाव कर, करवा दिए जाएंगे। इस चुनाव के परिणाम आने पर ग्यारह में से सात प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनी। अब उन्होंने क्या किया, ग्यारह ग्यारह प्रांत बना दिए कि यहाँ यहाँ पे आप अपना विधायक खड़ा कर सकते हो जो हमारे पास आएगा और आपकी बात, जो आपकी समस्या उसको रखेगा। तो उसमें से ग्यारह में से सात प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनी। प्रांतीय स्तर पर दो साल में कांग्रेस शासन के बाद सितंबर उन्नीस सौ उनतालीस में दूसरा विश्व युद्ध छिड़ गया। नाइनटीन थर्टी नाइन में क्या हुआ, दूसरा विश्व युद्ध छिड़ गया। हिटलर के प्रति आलोचनात्मक रवैये के कारण कांग्रेस के नेता ब्रिटेन के युद्ध प्रयासों में, में मदद देने के लिए तैयार थे। अब देखो हिटलर के प्रति क्या थे, उनके आलोचनात्मक रवैया था, हिटलर के प्रति क्या थे, उनके अच्छे विचार नहीं थे, इसीलिए कांग्रेस के जो नेता थे उन्होंने ब्रिटेन के योद्धाओं को मतलब हेल्प के लिए यस कर दिया कि युद्ध प्रयासों में मदद देने के लिए तैयार हो गए। इसके बदले में वे चाहते थे कि युद्ध के बाद भारत को स्वतंत्र करा दिया जाए। देखो दोनों तरफा बात हुई, उन्होंने कहा कि भाई हम क्या करेंगे, तुम्हारी हेल्प करेंगे, ब्रिटेन को कहा कि भाई हम तुम्हारी हेल्प करेंगे, हमारी सेना भेजेंगे, बदले में तुम क्या करोगे, जब युद्ध खत्म हो जाएगा तो हमें क्या करोगे, स्वतंत्र करवा दोगे। अंग्रेजों ने बात नहीं मानी, कांग्रेस सरकारों ने विरोध से विरोध में अब इस्तीफा दे दिया। अब जब उन्होंने बात नहीं मानी, भाई तुम हमारी तरफ से तो हेल्प ले रहे हो लेकिन हमें तुम स्वतंत्र नहीं करवाओगे, तब इससे क्या हुआ, जो अंग्रेज थे उन्होंने इनकी बात नहीं मानी, तब अंग्रेज जो कांग्रेस सरकार थी उन्होंने क्या कर दिया, इससे इस्तीफा दे दिया। देखो यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है गांधी जी किस तरह से नमक उठा रहे हैं ना। अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। कांग्रेस के कुछ नेता चुनाव में भाग लेना क्यों नहीं चाहते थे? क्यों कांग्रेस में चुनाव में भाग नहीं लेना चाहते थे बेटा? क्योंकि उन्हें लग रहा था कि जो कांग्रेस है वो पूर्ण स्वराज नहीं मांग रहा है ना। तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए क्या होगा इसका आंसर, क्योंकि कुछ नेताओं का मानना था कि परिषद चुनाव में हिस्सा लेना चाहिए और परिषदों के माध्यम से सरकारी नीतियों को प्रभावित करना चाहिए। वो क्या क्यों भाग चुनाव में भाग लेना चाहते थे? क्योंकि उन्हें लगता था कि भाई सरकारी नीतियों को किसी न किसी तरह से प्रभावित किया जाए, हमारी बात वहाँ तक पहुँचे, इसीलिए वो चुनाव में भाग लेना चाहते थे। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर टू। प्रश्न नंबर टू देखते हैं बेटा क्या है। पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव कांग्रेस ने कब पारित किया और उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। तो देखिए आंसर, पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव कांग्रेस ने उन्नीस सौ उनतीस में पारित किया। उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। कांग्रेस ने कब किया था? उन्नीस सौ उनतीस में किया था और उस समय कौन अध्यक्ष थे? जवाहरलाल नेहरू। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर तीन। तो देखिए क्या होगा बेटा आंसर, गांधी जी ने ब्रिटिश सरकार से लड़ने के लिए नमक को क्यों चुना? नमक एक बुनियादी वस्तु थी, बुनियादी मतलब मूलभूत आवश्यकता थी जो अमीर और गरीब सबके लिए आवश्यक था। नमक की लड़ाई से भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में अमीर और गरीब के बीच का मतभेद मिट जाता और लोगों में मिलकर अंग्रेजी कानून और अंग्रेजी सरकार का विरोध किया। इसीलिए महात्मा गांधी जी ने सरकार से लड़ने के लिए नमक को चुना। तो समझ में आया बेटा, देखो क्या कहा है कि अमीर और गरीब की अगर आप एक जो सेशनल नीड है उसके लिए अगेंस्ट अगर आप लड़ोगे तो सबके सब आपका पूरी तरह सहयोग करेंगे। अब हम करते हैं प्रश्न नंबर फोर।
प्रश्न नंबर फोर देखिए क्या कहते हैं, दांडी मार्च में भारत के स्वतंत्रता आंदोलन को किस प्रकार प्रभावित किया? दांडी मार्च ने किस तरह प्रभावित किया? तो आइए करते हैं इसका आंसर हम। प्रश्न नंबर फोर, दांडी मार्च के लोगों की बुनियादी वस्तु नमक पर लगाए गए कर के विरोध में किया गया था। इसमें बहुत बड़ी संख्या में किसानों, आदिवासियों, महिलाओं ने हिस्सा लिया, जिससे भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन को और भी मजबूत किया। तो इसमें क्या हुआ था, देखो किसानों ने, आदिवासी महिलाओं, सबके सब लोगों ने, अमीर गरीब सब ने इसमें पार्टिसिपेशन किया, जिसकी वजह से क्या हुआ, ये भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन को इसने और अधिक मजबूत किया। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students.